कि अलो फैंस वेलेकम बैक टो चैनल यह बंस ओडर टाइक सल्यूशन के आज का हमारा कोड़े CS5001 के एक कॉमनली जो हमारे के सेंसिटिव मेक्यानिजम है उस परपस दे आता है कि जाता है कि हम हमारे कोड के अंदर जो मेन मेतर हमारी है कि उसका M हम यह आपको सल्टी से स्मॉल कल देते हैं तो जो M हमारा स्मॉल कल दे हमने इसको रन करने की कोशिश करेंगे तो यह आपको एरर आ जाएगा जाता है कि CS5001 तो प्रोग्राम दस नौट कंटेन अ स्टाटिक मेन मेतर्ड शुटेबल पॉर इंट्री पॉइंट की जो आपको का प्रोग्राम है वो रन करने के लिए आपको जो मेतर्ड है कि के सेंसिटिवे स्टाटिक वाइड मेन मेड के अंदर की जो में आपका वो कैपिटल होना चाहिए तो उस परपस पे एरर आपको यहां पर आ जाता है तो इफ आप इसको कैपिटल कर देंगे एन अगें इसको रन कर देंगे तो एरर स्टॉल हो जाएगा एन उसके अकॉर्डिंग लिए आपका प्रोग्राम हो जाएगा इसका थोड़ा सा ब्रीफ इन्फोर्मेशन देखते कि क्या है इस परपस किस परपस के लिए एरर आता है तो प्रोग्राम डज नॉट कंटेन अ स्टाटिक में मेथड शूटेबल फो इंट्री पॉंट इन असन जो में मेथड हो कीवर्ड आपका मिसिंग हो सकता है या गलत इसके आपने उसको स्मॉल में लिखा होगा तो तो भी यह एरर सेम आपको आ जाएगा then next this error occur when a no static main method with correct signature is found in the code that product produce an executable file and it also occur if the entry point function and main is defined with the wrong case such as lowercase main for information about the rule that apply to the main method see a main and the command line argument arguments जतले कि जो आप देख सकते हैं कि if हम इसको जो हमारा main method है उसको हमने static भी रिमूव कर दिया उस case के अंदर भी आपको same error आने वाल है अभी static q लिखते हैं कि इनी एरर किसी को आईडिया होगी तो आप comment section में बता सकते हैं कि यह जो method है तो static q लिखते है, static भी हटा दा होगे तो भी आपको same error आने वाल है the main method is only required when a compiling an executable file that is when the exe or winexe element of a target type compile option by specify and the following visual studio project type specify one of this option is default उन्होंने example दिये थे उनके website के उपर इसलिए कि normal जो आपका executable files generate होता है इसलिए आप project को build करते हो, run करते हो उस scenario में आपको आपकी void main method या static void main method define करने परते, static main method आपकी if नहीं होगी तो इस type का error आ सकता है इस वीडियो इफ आपको informatory लगे होगी तो वीडियो को like का सकते है चाइनों को subscribe का सकते है आपकी जो भी doubts है and similar next video के लिए bell icon के उपर click का सकते है thank you for watching this video